दोस्तों, सबसे पहले आपको दिल से बधाई कि आपके मन में टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए नए नए सवाल आते हैं, क्योंकि इसी तरह के सवालों का जवाब देने के लिए इस चैनल पर आपको बहुत से वीडियोस मिलते रहेंगे। दोस्तों नमस्कार, मैं हूं रौनक आनंद और आज हम देखने वाले हैं web 3.0 क्या है। web 3.0 वेब की यानी WWW की तीसरी पीढ़ी है, बोले तो थर्ड जनरेशन। वेब 3 को अच्छे से समझने के लिए हमें सबसे पहले यह जानना पड़ेगा कि वेब 1 और वेब 2 में ऐसी क्या कमियां थी जिसकी वजह से हमें वेब 3 को लाना पड़ा। तो आइए सबसे पहले हम जानते हैं कि वेब 1 कैसा था। वेब 1 का आविष्कार 1989 में हुआ और ये 1993 में पॉपुलर हुआ एवं 1999 तक चला। वेब 1 में वेबसाइटें सिर्फ स्टैटिक हुआ करती थी। स्टैटिक का अर्थ है कि उनको हम सिर्फ देख पाते थे, उन पर हम और कुछ नहीं कर सकते, जैसे न लाइक कर सकते, न कमेंट कर सकते, न ही उन पर अपनी प्रतिक्रियाएं दे सकते थे। उस समय आप सिर्फ इंटरनेट पर जानकारियां पढ़ सकते थे जो केवल एक साइट से, जिसे हम वेबसाइट ओनर भी कहते हैं, वो पोस्ट कर देता था और इंटरनेट यूजर उस वेबसाइट को एक्सेस करके उस पर रखे मटेरियल को सिर्फ पढ़ पाता था। उस समय वेबसाइटों पे जो भी मटेरियल रखे जाते थे वो केवल टेक्स्ट होते थे, इनके अलावा उनमें वीडियोज, ग्राफिक्स या एनिमेशन हम कुछ नहीं देख सकते थे। उस समय सोशल मीडिया वेबसाइटें भी नहीं हुआ करती थी। आप सोच रहे होंगे कि यार कितना बेकार था ये वेबसाइट, लेकिन आप अच्छी तरह से जानते हैं कि किसी भी चीज़ की खोज एकाएक नहीं होती। वेब 1 WWW यानी इंटरनेट के विकास का प्रथम चरण था। तो आइए अब हम चलते हैं वेब 2 की तरफ। जैसा हमने अभी डिस्कस किया कि वेब 1 में वेबसाइटों पर केवल टेक्स्ट हुआ करते थे, वहीं वेब 2 में टेक्स्ट के साथ साथ अलग अलग तरह के रिच मीडिया कंटेंट और वेब इंटरनेट स्टैंडर्ड को भी फॉलो करने लग गया। वेब 2 में यूजर इंटरेक्शन की फैसिलिटी भी शुरू हो गई। यूजर इंटरेक्शन का अर्थ होता है कि एक तरफ से वेबसाइट ओनर अपना आर्टिकल लिखकर दुनिया को दिखाएंगे, वहीं दूसरी ओर उनको पढ़ने वाले व्यक्ति यानी यूजर उस पर प्रतिक्रियाएं भी दे सकते हैं। जैसे अगर आप चाहेंगे कि ये पोस्ट आपको कैसा लगा तो आप लास्ट में कमेंट सेक्शन में कमेंट करके अपनी बात रख सकते हैं। जैसे कोई भी सोशल मीडिया वेबसाइट पर कोई भी पोस्ट डालता है और उस पर लोग अपने अपने रिएक्शंस देते हैं। वेब 2 में बहुत सारी सोशल मीडिया कंपनी का विकास हुआ, जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और इन सारे वेबसाइट पर जाकर हम अपना अकाउंट बना सकते हैं, वहीं उस पर कमेंट कर सकते हैं। इसके साथ साथ दूसरे लोगों के कमेंट को भी देख सकते हैं। ये सारी बातें वेब 2 से संबंधित थी। कुल मिलाकर हम ऐसा कह सकते हैं कि वेब 2 में वेबसाइट डायनामिक और इंटरेक्टिव बनने लगी। इससे ऑनलाइन बिजनेस यानी कि इकोनॉमिक बिजनेस को बहुत बढ़ावा मिला। वेब 2 से संबंधित एक मुख्य तथ्य यह है कि वेब 2 पर जितने भी कंटेंट आप देख पा रहे हैं वो मैक्सिमम कंटेंट उपयोगकर्ताओं के द्वारा तैयार किए गए हैं। जैसे आप खुद में सोच के देखिए कि ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम इनके द्वारा अपने वेबसाइट पर कितने पोस्ट या वीडियोज डाले जाते हैं। इन पर जितने भी वीडियोज हैं उनमें अधिकांश तो उपयोगकर्ताओं के द्वारा डाले गए हैं। तो आइए चलते हैं अब हम वेब 3 की तरफ।
Web 3 WWW की तीसरी पीढ़ी है, जिसमें यूजर अपने कंटेंट का और इंटरनेट पर डाले गए सारे कंटेंट का मालिक खुद होगा और अपने सारे डाटा को खुद के कंप्यूटर में रख पाएगा। टेक्नोलॉजी की भाषा में इसे डिसेंट्रलाइज्ड वेब या विकेंद्रीकृत वेब भी कहते हैं। इस बारे में टेक एक्सपर्ट का मानना यह है कि वेब 3 के आने के बाद अपने डाटा को आप खुद मैनेज कर पाएंगे। कुछ कंपनियां या कुछ लोग केवल आपके डाटा को मैनेज नहीं कर सकते, जैसा कि अब तक होता आया है। उदाहरण के लिए हम लोग फेसबुक और व्हाट्सएप को प्रतिदिन इस्तेमाल करते हैं, उन पर बहुत सारे डाटा यानी कि जानकारी भी देते हैं, जैसे कि नाम, जन्मदिन इत्यादि। ये सारी कंपनी हमारे डाटा का प्रयोग पैसे कमाने के लिए करती हैं। कुछ कंपनी हमारे पसंद की प्रचार दिखाकर हमसे पैसे कमाती हैं, तो कुछ कंपनी हमारे डाटा को बेचकर इसका गलत इस्तेमाल करती है। क्या आपने कभी सोचा है कि इन कंपनियों को हमारे डाटा बेचने का अधिकार किसने दिया और इन गिने चुने कंपनियों को हमारे डाटा के मालिक बनने का अधिकार किसने दिया? ना केवल इतना ही, बल्कि कंपनियों के सीईओ के फैसले का लोगों के जीवन पर व्यापक असर होता है। इन कंपनियों के सीईओज अपने आइडियोलॉजी या अपने विचार लोगों पर आसानी से थोप सकते हैं। चंद लोग यह निर्णय ले सकते हैं कि कौन सा व्यक्ति सोशल मीडिया पर रहेगा और कौन सा कंटेंट सोशल मीडिया पर होना चाहिए। जैसा कि आप जानते होंगे, अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप, कुछ सेलिब्रिटी जैसे कंगना रनौत, इनका सोशल मीडिया अकाउंट डिलीट कर दिया गया। चंद सेकंड में ही ये लोगों से दूर हो गए। वेब 3 के आने के बाद इन सारी चीजों पर उनका मालिकाना हक कम हो जाएगा। लोग अपने कंटेंट के मालिक खुद होंगे। लोग यह निर्णय ले पाएंगे कि उनके कंटेंट पर कौन सा एडवर्टाइजमेंट चलना है, कौन सा कंटेंट कौन से लोगों तक पहुंचाना है। इसका निर्णय कंटेंट निर्माता, कंटेंट क्रिएटर के द्वारा लिया जाएगा, ना कि सीईओज या उनके पॉलिसी के द्वारा। मैंने अभी आपको बताया कि वेब 3 क्या है, लेकिन इसके फीचर्स जाने बिना इसके बारे में समझ पाना बहुत मुश्किल है। तो आइए एक एक कर इसके फीचर्स के बारे में समझते हैं। तो पहला फीचर्स है डिसेंट्रलाइजेशन यानी विकेंद्रीकरण। वेब 3 के बारे में टेक एक्सपर्ट का मानना है कि वेब 3 के आने के बाद फेसबुक और ट्विटर जैसी कंपनियों का एकाधिकार नहीं रह पाएगा। हमारे डाटा का विकेंद्रीकरण हो जाएगा और ये कंपनी हमारे डाटा पर हक नहीं जमा पाएंगी। दूसरी विशेषता है NFTs का अधिकार। NFT एक प्रकार का ऑनलाइन इमेज, फोटो, वीडियो या कुछ भी हो सकता है, या एक ग्राफिक्स भी हो सकता है। NFT का पूर्ण रूप होता है नॉन फंजिबल टोकन। जैसे यदि किसी उपयोगकर्ता के द्वारा कोई ग्राफिक्स बनाया गया है तो उसको ऑनलाइन माध्यम से वो लोगों तक पहुंचा सकता है, उसको बेच सकता है, उससे पैसे कमा सकता है। वर्तमान में ये सुविधाएं कुछ प्लेटफॉर्म उपलब्ध करवाती हैं और उनकी पॉलिसी को उपयोगकर्ताओं को मानना पड़ता है। वेब 3 को आने के बाद इसे प्रोत्साहन मिलेगा। अभी NFT बहुत ट्रेंडिंग में है। इसके बारे में अधिक जानना हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में हमसे बता सकते हैं। तीसरी विशेषता है blockchain technology. Web 3 blockchain technology का प्रयोग करेगी, जहां पर एक ही जगह पर डाटा को स्टोर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
जिस प्रकार आप ये वीडियोस देख रहे हैं तो YouTube पर जितने भी वीडियोज अपलोड किए गए हैं वो YouTube के किसी एक कंप्यूटर में भंडारित होंगे, जिन्हें सर्वर कंप्यूटर कहा जाता है। परंतु Web3 आने के बाद डाटा बहुत सारे कंप्यूटरों में अलग अलग स्टोर होगा। blockchain टेक्नोलॉजी की सहायता से डाटा को डिसेंट्रलाइज किया जाएगा और उन्हें सुरक्षित रखा जाएगा। इससे एक फायदा यह भी होगा कि बिना सर्वर का इंटरनेट चलाने की व्यवस्था को बल मिलेगा। blockchain टेक्नोलॉजी की मदद से Web3 में किसी भी प्रकार की कोई होस्टिंग या सर्वर कंप्यूटर की जरूरत नहीं पड़ेगी। डाटा एक साथ बहुत सारे कंप्यूटरों में स्टोर रहेगा, न कि किसी एक सर्वर पर। Web3 थोड़ा डरावना सा लगता है, लेकिन वास्तविकता में ऐसा कुछ भी नहीं है। जैसे जैसे लोगों की ज़रूरतें बढ़ रही हैं वैसे वैसे टेक्नोलॉजी भी आगे बढ़ रहा है। इस आर्टिकल में मैंने आपको Web3 के बारे में बहुत सारी बेसिक बातें बताने की कोशिश की। हमें आशा है कि ये बातें आपको समझ में आई होंगी। इस आर्टिकल को पढ़ने के बाद भी यदि आपके मन में कोई सवाल रह गए हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। यदि यह आर्टिकल आपको पसंद आया हो तो आप इसे दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलें। तो मिलते हैं अगले ऐसे ही किसी वीडियोज में, तब तक के लिए जय हिंद।